राधे राधे, आशा करती हूँ कि आप सबी लोग खुश होंगे, स्वस्त होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आप लोगों को अनकूट गोवरधन पुजा की कता सुनाने जा रही हूँ। आप अपने हाथ में पुष्प और चावल ले लें। आप सभी लोगों को अनकूट गोवर्धन पूजा की हारदिक शुट काम नाएं। भवान श्री कृष्ण को प्रसंद करने तता गोवन्स की रक्षा के लिए यह अनकूट या गोवर्धन की पूजा की जाती है। हमारे कसी प्रधान देश में गोवर्धन पूजा जैसे प्रेरणा पर्ध पर्व की अत्यंत आवसकता है। इसके पीछे एक महान संदेश है। गौव यानि प्रित्वी और गाये दोनों की उन्नती तथा विकास की ओर ध्यान देना। उनके संबर्धन के लिए सदा प्रेयतन सील हुना। यह भाव छिपा रहता है। अनकूट का महसभी गोवर्धन पूजा के दिन कार्तिक शुक्ल पक्ष प्रदीपदा को ही मनाय जाता है। यह ब्रेजबाशियों का मुख्य तेहवार है। अनकूट यह गोवर्धन पूजा का पर्व यूँ तो अति प्राचिन का से मनाय जा रहा है। लेकिन यह आज भी मनाय जाता है। वह भगवान श्री कृष्ण के द्वारा इस धरा पर अप्तरिद होने के बाद में द्वापर यूग से आज तक यह प्रेंपरा चली आ रही है। और इस तेहवार को मनाय जाता है। उस समय जहां बर्षा के देवता इंद्र की ही उस दिन पूजा की जाती है। वहीं अब गोवर्धन पूजा भी प्रचलन में आ गई है। आईए आप लोगों को मैं कथा सुनाती हूँ पावरानी कथा। एक बार महरसि ने किसी संत समेलन में रिश्यों से कहा कि कार्तिक शुक्रपग्ज प्रतिपदा को गोवर्धन वा अन्पूट की पूजा करनी चाहिए। रिश्यों ने महरसी से पूछा यह अनकुट क्या है? गोवर्धन कौन है? इनकी पुजा क्यूं तथा कैसी करनी चाहिए? इसका क्या फल होता है? इन सब का विस्तार से कह करके किरतार्थ करें? महरसी बोले एक समय की बात है भगवान श्रीकिष्ण अपने सखाओं गोप गौालों के साथ में गाये चराते हुए गोवर्धन परवत की तराई में जा पहुचे वहाँ पहुचकर उन्हों ने देखा कि हजारों गोपियां गोवर्धन परवत के पास 56 प्रकार के बेंजन र क्योंकि ब्रतासुर को मारने वाले मेग वा देवों के स्वामी इंद्र का पूजन होगा यदि पूजन से वे प्रसन हो जाएं तो ब्रज में वर्षा होती है जिससे अनपैदा होते हैं तथा ब्रजवास्चियों का भरान पोशन होता है तब भवान श्रीकिष्ण भोले य या तो इंद्रोज नामा की यग्य है इसी के प्रभावसे अतिवर्ष्टी तथा अनावर्ष्टी नहीं होती है भवान श्रीकिष्ण भोले इंद्र में क्या शक्ति है उससे अधिक शक्ति साली तो हमारा गोवर्धन परवत है इसी के कारण वर्षा होती है हमें इंद्र से सभी बल्वान गोवर्धन की पूजा करनी चाहिए काफी वाद विवाद के बाद श्रीकिष्ण की बात मानी गई तथा ब्रज में इंद्र की पूजा के स्थान पर गोवर्धन की पूजा शुरू हो गई सभी गोप को आले अपने अपने घरों से पक्वान लाला करके गोबरधन की तरह में जाकर श्री किष्ण भगवान की बताई हुई विधी से पूजन करने लगे उधर श्री किष्ण ने अपने आधी दैविक रूप से परवत में प्रविश करके ब्रजवास्यों द्वारा दिये गए सभी पतार्तों को खा लिया तथा उन सब को आसिरवाद दिया सभी गोपाल अपने यग्य को सफल जान करके बड़े ही प्रसन हुए इधर नारद मुनी इंद्रोजी यग्य से ब्रज को गौँ में आए तो इंद्रोजी यग्य के स्थगित होने तथा गोवर्धन पुजा का समाचार मिला इतना सुनते ही नारद जी इंद्र लोग पहुँच गए तथा उदास होकर देवराज इंद्र से बोले हे देवराज गोपुल के निपासी गोपो ने इंद्रोज बंदर करके आप से बलवान गोवर्धन की पुजा शुरू कर दी है आज से यग्यों आदि में उसका भाग तो हो ही गया है यह भी हो सकता है कि किसी दिन किष्ण की प्रेणा से वे तुम्हारे राज पर आक्रमा करके इंद्र का सिंगहासन भी ले लेंगे नारद जी तो अपना काम करके चले गए इंद्र जी को बड़ा ही क्रोध हाया और क्रोध में इंद्र जो है वो लाल पिले हो बरसने लगे इसे भैभीत होकर सभी गोपकुआले किश्ण की सरण में के और रक्षा की प्रात्ना करने लगे गोप गोपियों की करोन फुकार सुन करके भगवान श्री किश्ण बोले तुम सब गोवर्धन परवत की सरण में चलो वह सब की रक्षा करेंगे सब गोपकुआल पसुधन सहीद गोवर्धन की तराई में आ गए श्रीकिष्ण भगवान ने गोवर्धन को अपनी करिश्ट का उंगली पर उठा करके छाता सा तान दिया गोवाले साथ दिन तक उसी की छाया में रहकर अतिवरेश्ट से बच गए सुधर्शन चक्र के प्रभाव से ब्रजव श्रीकिष्ण भगवान ने सात्वे दिन गोवर्धन परवत को नीचे रखा और ब्रजवासियों को कहा कि अब तुम प्रतिवास गोवर्धन पूजा कर अनकूट का पर्व बनाया करो तभी से यह पर्व के रूप में प्रसलित हो गया गोवर्धन पूजा के दिन गाय से जाता है और उसकी पूजा की जाती है भोग लगाने है तो छपर प्रकार के भेंजन बनाये जाते हैं गोवर्धन भगवान की जय हो श्रीकिष्ण भगवान की जय हो गोवर्धन परवत की जय हो इंद्र भगवान की जय हो आपने अपने हाथ में पुश्प और चावल लिय है उसे गोवर्धन भगवान जो बनाया है उसके ऊपर चढ़ा दें मेरा यह वीडियो आप लोंको अच्छी लगी हो तो किर्प्या वीडियो को लाइक करना ना भूलें चैनल को सब्सक्राइब कर दें वेल आइकन दबाना ना भूलें धन्यवाद